हाउज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ जी एक बहुत ही फ़ायदेमंद ठंडी ठंडी और मज़े की रेसिपी। ये है जी रेसिपी भरे हुए टिंडे। हाँ जी, टिंडे बहुत से तरीक़ों से बनाए जाते हैं। टिंडे गोश्त, सादे टिंडे, शोरबे वाले टिंडे और भरे हुए टिंडे। भरे हुए टिंडे ज़रा लोगों को लगता है कि डिफ़िकल्ट है, हालांकि मेरे ख्याल में ये सबसे इजी और क्विक है। थोड़ा सा कुकिंग टाइम मीन जो उसके गलने का प्रोसीजर है, ज़ाहिर स्लो फ्लेम पे होता है, वो थोड़ा सा है, लेकिन ये कि बाकी थोड़ी सी चीज़ों के साथ बहुत मज़े की रेसिपी है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए, ये मैंने बनाए हैं, आपको मैं दिखाती हूँ खोल के। देखें, सारा मसाला उसके अंदर है, कोई मसाला नहीं निकला, कुछ नहीं। और कितने अच्छे से वो गल गए हैं, आराम से मैंने चम्मच से ऐसे किया और वो खुल गए। मेन ये कि फुल गल गए हुए हैं, देखें ज़रा कितने अच्छे से। कुकिंग इनकी लो फ्लेम पे होती है, लेकिन ये बहुत मज़े के बनते हैं। तो चले आए रेसिपी की तरफ। टिंडे ले लिए हैं, एक साइज़ के लें तो बेस्ट है, मेरे पास ऐसे डिफरेंट साइज़ से कोई प्रॉब्लम भी नहीं हुई। एक इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है, एक टमाटर लिया है मीडियम और एक प्याज लिया है। टिंडों को इस तरह खुरच के हमने साफ़ कर लेना है। ये मैंने एक आपको दिखाने के लिए रखा था। और इनको फिर अच्छे से वॉश कर लेना है। ऊपर नीचे से इनको थोड़ा थोड़ा कट कर देना है हल्का सा। और आगे मैं आपको बताती हूँ कि आपने इनको कट कैसे करना है भरने के लिए। ये देखें, अगर तो थोड़े से बड़े टिंडे हैं तो इस तरह डबल कट लगा लें, अगर थोड़े छोटे हैं तो क्रॉस में एक लाइक प्लस की तरह एक लगा लें कट। अगर थोड़े इससे भी बड़े हैं, कोशिश करें छोटे लें, क्योंकि बड़े जितने बड़े होंगे वो पके होते हैं और गलते नहीं हैं। तो ये मेरे पास एक सबसे बड़ा पीस था, तो मैंने इस तरह इसको कट लगा लिए। देखिए आप आ, मतलब ये देखिए, इसमें मैंने सिक्स कट लगाए हैं, तो एक जैसे गल गए हैं। अब ये मैंने ज़ीरा और धनिया पाउडर लिए, ज़ीरा और धनिया इसको दरदरा कूट लिए और इसमें मैं डाल रही हूँ अब सुरख मिर्ची, हल्दी, अनारदाना और नमक। मैंने हाफ हाफ टी स्पून लिया था और ये मसाले के लिए मैंने अलहदा से डाल के रख लिया हाफ हाफ टी स्पून ही नमक, हल्दी और सुरख मिर्ची और दड़ा मिर्ची हाफ टी स्पून। ये चार से पाँच मसाले, दड़ा मिर्ची, नमक, सुरख मिर्ची, ज़ीरा, दरदरा कुटा हुआ और धनिया पाउडर और अनारदाना, इन चार पांच मसालों को हमने मिक्स किया और इसमें डाल दिया। अनारदाना आपके पास नहीं है तो आप अमचूर पाउडर डाल लो, वो नहीं है तो आप इसमें सिर्फ लेमन जूस डाल लो, बहुत अच्छा फ्लेवर है। अगर खट्टा नहीं पसंद तो उसको निकाल दें, कोई मसला नहीं है, लेकिन हो तो थोड़ा सा टेस्टी बनता है। इसमें थोड़ा सा करारा ही हो, क्योंकि टिंडे खुद से थोड़े से लाइट इनका फ्लेवर होता है, तो मसाले से इनका फ्लेवर बनता है। इस तरह हम इनके थोड़ा थोड़ा खोल के कट, इनके अंदर फिलिंग कर लेंगे। कट हमने डीप लगाए हैं, नीचे से हमने ज़्यादा इसको खोलना नहीं कि वो टूट जाए।
तो ये जी हमारे टिंडे भर गए। और अब हमने लिया है जी प्याज, इसको मैंने चॉप कर लिया इस तरह और ऑयल ले लिया थोड़ा सा आम हांडी से ज़्यादा जाता है, उसमें मैंने लहसुन डाला है वन टीस्पून, उसको मैंने हल्का सा फ्राई किया और उसमें मैंने डाल दी अदरक। अदरक आपके अपनी चॉइस से डाल लें तो ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि बाकी सारी चीज़ें ऑलरेडी टिंडे ठंडी तासीर रखते हैं और उसमें हमने अनारदाना भी डाल रही है, ठंडा है तो बेहतर है कि आप थोड़ी सी अदरक ऐड कर लें, बैलेंस हो जाएगा। अब जो ही मसाला थोड़ा सा ब्राउन होने लगा, उसमें मैंने मसाले डायरेक्ट फेंके एक हाथ में और एक हाथ में मैंने प्याज रखा था, उसको एक दफ़ा स्टर किया मसालों को ताकि वो जले नहीं, और साथ ही मैंने प्याज फेंक दिया। ना हमने इसमें पानी का चींटा दिया है और प्याज को हमने बहुत ज़्यादा इसीलिए चॉप किया हुआ है कि बहुत ज़्यादा गलाना ना पड़े, वो कुकिंग टाइम में ही वो सारा कुछ मसाला रेडी हो जाएगा। अब इसको थोड़ा सा भून के, मैंने बहुत ज़्यादा नहीं भुना, कोई लाल नहीं किया प्याज को, कुछ नहीं, बस उसकी ही ख़त्म होगी, कलर चेंज हो गया। और मैंने एक मिनट के लिए स्टर किए, एक डेढ़ मिनट, और उसके बाद ऊपर टिंडे रखे हैं और टमाटर को भी मैंने चॉप करके रखा हुआ था। आप कद्दूकश कर लें अगर चॉपर नहीं है तो। और उस इसमें कोई पानी पानी नहीं मैंने डाला, टमाटर ऊपर डाल दिया, उसी की स्टीम में अपनी टिंडू का पानी निकलेगा, प्याज का पानी और टमाटर का, इसी के अंदर वो पकेंगे। इसको हल्के हल्के हमने थोड़ी देर बाद इस तरह घुमा देना है। जो बड़ा पीस है वो मैंने सेंटर में रखा है, क्योंकि चूल्हे की हीट सेंटर में ज़्यादा होती है ताकि उसको टाइम प्रॉपर से मिले। साइडों पे जिस तरह हीट का सिस्टम होता है मैंने उस तरह असेंबल कर दिए सारे। हाफ डन होने के बाद मैंने इनकी साइड चेंज कर दी थी, वहाँ वीडियो नहीं बनाई। उसके बाद मैंने इसमें डाला जी ए, मिर्ची और धनिया और गरम मसाला। एंड में मैंने ये छड़का, पाँच मिनट दम लगा दिया। हमारे टिंडे भरे हुए मज़े के बहुत ही, ये देखिए ऑयल अलहदा हो चुका है, मसाला बिल्कुल हमारा रेडी है, कोई हमारी बहुत ज़्यादा बुनाई नहीं हुई, कोई हमने इस पर इतनी रॉकेट साइंस नहीं चलाई और इतना मज़े की हमारी रेसिपी रेडी है। अभी अभी खाए हैं, यकीन करें बहुत मज़े के बने हैं। मेरे बच्चों को बहुत पसंद आए हैं, जिनके हमेशा से बहुत नखरे होते हैं, उनको बहुत पसंद आए हैं, हालांकि स्पाइसी थे। तो ज़रूर बनाइएगा आप और दुआओं में याद रखिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, अगर आप पसंद आई हो तो शेयर भी ज़रूर कर दें। गर्मियों की सौगात है, ज़रूर बनाएं, ट्राई ज़रूर करें और दाद लें अपने घर वालों से। और जी दुआ में याद रखें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। देखें जी कितना मज़े के गले हुए टिंडे हैं, मुंह में पानी आ रहा है फिर देख के। और जी इसके साथ ही इजाज़त चाहूँगी, अल्लाह हाफिज़। वीडियो को लाइक लाजमी कर दें और चैनल को सब्सक्राइब, बेल का बटन दबा दें ताकि आइंदा हर आने वाली नई वीडियो मिले। अल्लाह हाफिज़।